haseen dillruba netflix पे फिल्म आई है, Vikrant Massey, Harshvardhan Rane, Taapsee Pannu की। हाँ, जिसके डायरेक्टर हैं विनील मैथ्यू और लिखे हुई हैं कनिका ढिल्लों। समझ में आया? और इस फिल्म में सबसे बताओ एक बात, वो जो सीआईडी वाले हैं ना आदित्य श्रीवास्तव, आज जो अभिजीत इंस्पेक्टर बने हुए हैं, सीनियर इंस्पेक्टर, वो भी हैं। लेकिन तुमको क्यों बता रहा हूँ मैं, तुम जाओ यहाँ से। हाँ तो दोस्तों, आज जो मैंने फिल्म देखी haseen dillruba, जितने सारे कैरेक्टर का नाम मैंने रखा सबने है, लेकिन जो वहीं सीआईडी वाले अभिजीत हैं ना, सीआईडी में तो केस सॉल्व कर देते हैं, लेकिन अफसोस इसमें सॉल्व नहीं कर पाते हैं। अब Vikrant Massey, Taapsee Pannu, Harshvardhan Rane main character में हैं, बाकी तो कुछ दिखता भी नहीं इस फिल्म में। स्टोरी है, स्टोरी काफ़ी अच्छी ठीक ठाक है। हाँ तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ आपको कि हसीन, दिलरुबा और रानी, ये ऐसा शब्द है कि आपको एक जगह मिल जाए तो आपका दिल मचल जाएगा, बिचल जाएगा, मतलब विचलित हो जाएगा ना, समझ रहे ना। हाँ तो अब दिलरुबा के सामने हसीन रख जाए तो ऑटोमेटिक आपका अंदर का तूफान आ जाएगा। सिर्फ इस फिल्म में भी वैसे ही हुआ है। और किसी रानी को अगर आप पटा लेते हो तो ऑटोमेटिक राजा हो जाते हो, मतलब रानी समझ रहे हो ना, हाँ, रानी का राजा ही होता है। खैर कोई नहीं, तापसी हैं, हसीन हैं, दिलरुबा हैं। फिल्म में सबसे पहले मैं Harshvardhan Rane के बारे में बात करूंगा। जैसा trailer में दिखाया गया है कि क्या कमाल उन्होंने एक्टिंग किया है, या धांसू, सबने ज़बरदस्त उनकी बड़ाई की। लेकिन वास्तव में बड़ाई वाली बात है भी, क्योंकि जो trailer में दिखाया गया है उतना ही इस फिल्म में उतना ही दिखाया गया है, उतना ही अच्छा सीन है। दो चार पांच जगह और उनका जगह दिया गया है, हाँ एक दो जगह वह लिप मतलब तापसी के साथ समझ रहे हैं ना करते नजर आ रहे हैं। ज़्यादा नहीं है यार, उतना गलत मजा बहुत थोड़ा, हाँ और एक दो जगह और बस, बाकी कुछ उनका सीन नहीं है। तो कुछ लोगों का कहना है कि हर्षवर्धन को इसलिए फिल्में नहीं मिलती है क्योंकि इतना ही वो सीन करते हैं, इसीलिए नहीं मिलती है। तो कहाँ से मिलेगी भैया आपको फिल्म, छोटी छोटी सीन करोगे, इतने अच्छा एक्टर हो यार। लेकिन एक बात है यार, कहा जाता है बॉलीवुड में या फिर किसी भी फिल्म इंडस्ट्री में अगर आपके पास बॉडी है तो फिर आपको फिल्म मिल सकती है, एक्टिंग आए या ना आए। हाँ मतलब ऐसा कहा जाता है। देखो सलमान खान के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा गलत मत सोचना। तो बॉडी होनी ज़रूरी है। और दूसरी बात, अगर आप एक्ट्रेस हैं और जीरो फिगर वाली हैं तब आपको फिल्में मिल सकती हैं। हाँ तो आप करीना कपूर के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, किसी के बारे में, कटरीना, आप जीरो फिगर की हैं तो मिल सकती है। अब देखो यार, भोजपुरी के बारे में बात मत करना, भोजपुरी में आप कैसे भी हो, जीरो है, फिगर जीरो है, या फिर मोटी हो, प्लस मॉडल हो, या कुछ भी हो, फिगर से वहाँ मतलब नहीं होता है। तो इसलिए उस इंडस्ट्री के बारे में बात नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है। तो तापसी की बात हो रही है यहाँ पे। तापसी भी अच्छी फिगर वाली हैं, हॉट मतलब ऐसे हैं, मॉडल अच्छी, मतलब सब कुछ अच्छा है तापसी का। तो इस फिल्म में उनका किरदार भी उस तरह का दिया गया है, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा है, समझ रहे हैं ना। हाँ हाँ, अब बॉलीवुड के एक आजकल कहे जाने वाले जो फ्यूचर सुपरस्टार बनने वाले हैं, जो लोग बोल रहे हैं ऐसा, हाँ यार Vikrant Massey की बात हो रही है। फिल्म में अच्छा एक्टिंग है उनका, वेब सीरीज भी कर रहे हैं, फिल्म भी कर रहे हैं, तो ठीक ठाक है विक्रांत, मतलब ओके ओके, सबका ओके ओके ही है। तो सबसे पहले चलते हैं हम कहानी के बारे में, आप लोगों को मैं बता देता हूँ। आजकल इंजीनियरों को बहुत टारगेट किया जाता है, इसमें भी वही हाल है यार। एक तो वो पढ़ते हैं तो नौकरी नहीं लगती, ऊपर से मतलब रोजगार की समस्या है, ऊपर से लड़की भी नहीं मिलती आजकल, और लड़की भी मिलती है तो यार किसी और के साथ, मतलब गलत बात है ना यार। एक तो शादी नहीं होती है, और शादी हुई तो किसी और के साथ, तो वही इस फिल्म में है। Vikrant Massey इंजीनियर हैं, उनकी शादी अरेंज मैरिज होती है तापसी से, तापसी से होती है, तापसी आती है, लेकिन उन लोग के बीच में प्यार नहीं होता है। तो तापसी को उनके मौसी के लड़के, जो विक्रांत के मौसी के लड़का है नील सर, नील त्रिपाठी, हाँ Harshvardhan Rane, उनसे अट्रैक्शन हो जाता है, फिर कुछ कुछ हो जाता है। होने के बाद दोनों प्लान बनाते हैं भागने के लिए, लेकिन नील त्रिपाठी जो Harshvardhan Rane हैं, तापसी को छोड़ के भाग जाते हैं रानी को। लेकिन रानी बहुत लोयल है, वह वह अपने पति को, रीसू को, जो कि विक्रांत हैं, उनको बताती हैं कि मेरे साथ ऐसे ऐसे हुआ, मैं चक्कर में थी, वो छोड़ के भाग गया। काफ़ी लोयल है, गलत काम भी करती है और बता देती है, तो बंदी अच्छी है यार, अच्छी है ना, तो बता देते हैं। लेकिन विक्रांत को सुनना या पसंद बिल्कुल नहीं होता है, तो सुनते नहीं हैं, तो फिर दोनों में झगड़ा हो जाता है। फिर जैसे तैसे प्यार हो जाता है। फिर जो स्टार्टिंग में दिखाया जाता है, फिल्म शुरू होती है एक ब्लास्ट से, वही ब्लास्ट का पीछे की कहानी, मतलब पीछे जाकर इस कहानी को दिखाया गया है। तो जो कहानी पीछे जाकर दिखाया जा रहा है, इसमें लास्ट में जैसे तैसे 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 तापसी को खाना बनाना नहीं आता है, ये नहीं आता है, वो नहीं आता, मतलब चलता है। फिर उसके बाद मेन कहानी तो लास्ट में शुरू होती है, जो पंद्रह या बीस मिनट पर एक मर्डर होता रहा हुआ रहता है, जिसमें कहा जाता है कि Vikrant Massey जो रिशु, उनका मर्डर हो गया है और तापसी पर उसका आरोप लग गया है, तापसी पर आरोप लग गया है। जो वही सीआईडी वाले अभिजीत हैं, उसका केस का देखभाल कर रहे हैं, लेकिन उसे केस सॉल्व होता नहीं है। लेकिन फिर जब लास्ट होता है तो पता चलता है नहीं, Vikrant Massey नहीं, Harshvardhan Rane का कत्ल किया गया है और Vikrant Massey और तापसी ने मिलकर किया है। बस कहानी यही है। तो लास्ट का जो सीन है थोड़ा सा ठीक ठाक, पंद्रह बीस मिनट को मज़ा आ रहा है, एक्साइटेड हो रहा है कि क्या हुआ है क्या हुआ है, लेकिन बाकी कुछ खास नहीं है। तो फिल्म की बस इतनी सी कहानी है।
हंसी तो फंसी जो डायरेक्टर हैं, तो पता नहीं वो हंसी की फंसी कितना चला कितना नहीं चला, लेकिन इस फिल्म के बारे में एकदम गारंटी है कि ये फिल्म ज़्यादा नहीं चलने वाली है। कैसे चलेगी भैया? netflix पे बहुत, एक तो बहुत कम लोग देखते हैं, अच्छी चीज़ समझ रहे हो ना, ऊपर से मतलब देखते हैं, लेकिन जो सिनेमा हॉल में भीड़ जाती है, सब तरह खुले रहते हैं, उतना यार वेब ओ टी टी पे लोग नहीं आते हैं ना, तो एक कारण है। दूसरा कहानी भी कुछ खास मज़ा नहीं आ रही है, बस सब कुछ ओके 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 है। Harshvardhan Rane भी ओके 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 हैं, विक्रांत की एक्टिंग ठीक है, ओके ओके है, और तापसी का लुक जो है ठीक है, ओके है, बस ओके है। क्योंकि ज़्यादा जो दिखाया गया trailer में कि हाँ कुछ रोमांटिक है, कुछ इश्क मोहब्बत, मतलब कुछ अलग तरह का, ऐसा कुछ नहीं है उसमें, बस थोड़ा सा सब कुछ ओके ओके है। हाँ, अगर फिल्म के स्टार के बारे में अगर हम बात करें तो मैं दो स्टार दे सकता हूँ। क्यों दो स्टार दे सकता हूँ कि फिल्म का जो टाइटल है हसीन है दिलरुबा है, इसीलिए। अगर haseen dillruba मतलब नाम अच्छा इन्होंने चुना है ना, इसीलिए, वरना यार मैं जीरो पॉइंट फाइव दे पाता आउट ऑफ फाइव में। तो आउट ऑफ फाइव में टू स्टार मुझे लग रहा है अभी ज़्यादा, लेकिन ठीक है यार, मैंने दो ढाई घंटा टाइम दिया है तो इतना तो बनता है ना, इसलिए मैं ठीक है। अगर आप देखना चाहते हैं तो जाके netflix पे देख सकते हैं haseen dillruba। दिलरुबा हमेशा हंसी नहीं होती है, आने के बाद जो हो जाए वो होता है, समझ रहे हैं ना। बाकी बात यहीं पे हम मैं ख़त्म करता हूँ।